तो hello friends, welcome to easy English summary. तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है द लास्ट लीफ। तो ये कहानी दो लड़कियों के ऊपर है जो कि आर्टिस्ट होती है और उनमें से एक बीमार हो जाती है और जो दूसरी फ्रेंड होती है वो उसकी जान किस तरीके से बचाती है, इसी के बारे में ये चैप्टर है। तो बिना टाइम को वेस्ट किए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो कहानी की शुरुआत होती है दो लड़कियों से, जिनमें से एक का नाम होता है सू और दूसरी का नाम होता है जॉन्सी। और ये दोनों के दोनों एक आर्टिस्ट होते हैं, मतलब ये लोग पेंटिंग वगैरह बनाते हैं और ये आर्टिस्टिक चीज़ों में होते हैं। और ये लोग एक फ्लैट में साथ में रहा करते हैं। इनकी दोस्ती बहुत ही ज़्यादा गहरी होती है, ये एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और ये लोग फ्लैट में थर्ड फ्लोर पर रहते हैं। और वो जो बिल्डिंग होती है वो काफ़ी पुरानी सी बिल्डिंग होती है जिसमें ये लोग रहते हैं। तो एक बार की बात है, जो जॉन्सी होती है वो बहुत ही ज़्यादा बीमार हो जाती है और जो सू होती है वो बहुत ही ज़्यादा टेंशन में आ जाती है कि उसकी फ्रेंड को आखिर क्या हो गया। जॉन्सी, क्या हो गया तुम्हें, तुम इस तरीके से बेड पर क्यों पड़ी हुई हो, तुम ज़्यादा ही बीमार लग रही हो, चलो हम डॉक्टर के पास चलते हैं। तो इसके बाद जो सू है वो जॉन्सी को डॉक्टर के पास लेकर जाती है। इसे तो निमोनिया हो गया है और उससे भी बड़ी बात यह है कि इसके ऊपर कोई भी दवा असर नहीं करेगी, क्योंकि इसने पता नहीं क्यों जीने की इच्छा ही छोड़ दी है। अब इसे बचाना है तो तुम ही कुछ कर सकती हो, इसके मन में फिर से जीने की इच्छा को जगाओ, तभी कुछ हो पाएगा। तो ये सुन के जो सू है वो और भी ज़्यादा टेंशन में आ जाती है कि जॉन्सी को ऐसा क्या हो गया कि वो जीने की इच्छा ही छोड़ बैठी है, उसे जीना क्यों नहीं है। तो इसके बाद जो सू है वो बहुत कोशिशें करती है जॉन्सी के मन में फिर से जीने की इच्छा को जगाने के लिए। वो उसे बहुत तरह की बातें किया करती है जिससे कि उसे अच्छा फील हो। तुम मुझे बचाने की कोशिश मत करो सू, मुझे पता है कि मैं अब मर ही जाऊंगी। तुम ऐसा क्यों कह रही हो, ऐसा कुछ नहीं होता। फिर इसके बाद जो सू है वो जॉन्सी से फैशन के बारे में, क्लोथ्स के बारे में, ड्राइंग के बारे में और आर्टिस्टिक चीज़ें जिनमें उन्हें पहले इंटरेस्ट था उसके बारे में बताती है, ताकि उसे फिर से जीने की इच्छा होने लग जाए। लेकिन कोई भी चीज़ उस पर असर नहीं कर रही थी। जो जॉन्सी थी वो सिर्फ एक ही बात की रट लगाए हुई थी, मुझे पता है कि अब मैं मर जाऊंगी। तुम्हें पता है वो जो बाहर एक पेड़ है ना, एवी क्रीपर का, उसकी जो लास्ट लीफ है वो जैसे ही ज़मीन पर गिरेगी मैं भी उसी के साथ मर जाऊंगी। ये कैसी बेवकूफ़ों जैसे बातें कर रही हो तुम, ऐसा थोड़ा ही होता है। नहीं, मुझे पक्का यकीन है ऐसा ही होगा, देखना जैसे जैसे उस पेड़ की पत्तियां गिर रही है मैं और भी ज़्यादा बीमार हो रही हूँ और जैसे ही उसकी लास्ट लीफ भी गिरेगी मैं पक्का मर जाऊंगी। तुम बिल्कुल ही पागल हो गई हो, तुम कैसी कैसी बातें कर रही हो, ऐसा थोड़ी ना होता है।
तुम एक काम करो, तुम सो जाओ और तुम इतनी टेंशन मत लो। फिर जो स्यू होती है वो एक आदमी से मिलती है जो कि उसी की बिल्डिंग में रहता है। जो वो आदमी होता है वो काफ़ी बूढ़ा होता है और वो एक पेंटर होता है जिसका नाम बहराम होता है। बहराम का हमेशा से एक सपना था कि वो एक मास्टरपीस बनाए। उसे मरने से पहले एक मास्टरपीस बनाना था जिसे पूरी दुनिया याद रखे। जो सू है वो सारी बातें बहराम को बताती है कि उसकी एक रूममेट है जो कि उसकी बहुत अच्छी दोस्त है और उसके साथ ऐसे ऐसे हो रहा है, वो जीने की इच्छा ही छोड़ बैठी है। फिर वो दोनों फिर बहराम और सू जॉन्सी के रूम में जाते हैं और फिर वो देखते हैं कि बाहर बहुत ही तेज़ बारिश और तूफ़ान आ रहा होता है, जिसे देखकर उन दोनों को ये बात पता चल गई थी कि वो जो लास्ट लीफ है वो गिरने वाली है और अगर जॉन्सी ने वो देख लिया तो वो पक्का यही सोचने लग जाएगी कि अब वो भी मर जाएगी और कहीं उसके साथ कुछ गलत ना हो जाए। बहराम जी कुछ कीजिए, देखिए ना कितनी तेज़ तूफ़ान आ रहा है, कहीं वो लास्ट लीफ भी ना गिर जाए और अगर जॉन्सी ने वो देख लिया तो पक्का वो जीने की पूरी इच्छा ही छोड़ देगी और वो पक्का मर जाएगी। आप प्लीज़ कुछ कीजिए ना। फिर उसके बाद जो बहराम है वो नीचे चला जाता है और सू भी थोड़ी देर के लिए कमरे से बाहर जाती है और जब वो वापस आती है तो वो देखती है कि जो लास्ट लीफ है वो अभी भी बिल्कुल ग्रीन और एकदम नई जैसी है। जॉन्सी उठती है और वो देखती है कि वो जो लीफ है जिसके गिरने की वो इतनी चिंता कर रही थी, इतने तूफान के बाद भी वो वैसी की वैसी है। फिर धीरे धीरे कि जॉन्सी है वो और भी ज़्यादा ठीक होने लग जाती है। सू मुझे काफ़ी अच्छा फील होने लगा है, देखो ना वो पेड़, वो जो पेड़ की पत्ती है वो लास्ट लीफ वो अभी भी वहीं पे ज़िंदा है। शायद भगवान मुझे ये कहना चाहते हैं कि तुम अभी भी ज़िंदा रहो। वो पक्का मेरे लिए कोई ना कोई चीज़ लेके बैठे हैं, मेरे साथ पक्का बहुत अच्छा होने वाला है, तुम देखना मैं बहुत जल्दी और भी ठीक हो जाऊंगी। हाँ तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, तुम देखना तुम बहुत जल्दी पहले से भी अच्छी हो जाओगी। तुम एक काम करो, मुझे एक मिरर ला कर दो, मुझे खुद को देखना है कि मैं कैसी लग रही हूँ, मुझे अब खुद को और भी अच्छा देखना है। और मेरे लिए सूप भी लेकर आओ, मुझे बहुत भूख लगी है, मैं बहुत सारा सूप पीना चाहती हूँ। फिर जो जॉन्सी है वो सू से माफ़ी भी मांगती है, मैंने तुम्हें बहुत तकलीफ़ दी ना, मैंने तुम्हें बहुत परेशान किया और तुमने मुझे ठीक करने की कितनी कोशिश करी, मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ सू, I am sorry. अरे कोई बात नहीं, तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड हो, इतना तो मैं तुम्हारे लिए कर ही सकती हूँ। फिर उसके बाद फिर नेक्स्ट मॉर्निंग उन्हें खबर मिलती है कि जो बहराम है उसकी डेथ हो गई है। वो अपने कमरे में बिल्कुल गीला पड़ा हुआ है। बाहर जो तूफ़ान था ऐसा लग रहा था कि वो उसको पूरी तरीके से भीग गया है और उसे निमोनिया हो गया, जिसकी वजह से उसकी डेथ हो गई। और वो बुरी तरीके से कांप रहा था जब वो गार्ड्स को मिला था और वो गार्ड्स के सामने ही उसकी डेथ भी हो गई। फिर उसके बाद उन्हें ये बात पता चलती है कि जो बहराम है उसने वो जो लास्ट लीफ वाली पेंटिंग थी, वो जो पेड़ था, वो एग्जैक्टली वैसी पेंटिंग बनाकर वहाँ पर टांग दिया था। मतलब जॉन्सी का जो रूम था, उसकी जो विंडो थी एग्जैक्ट उसी साइज़ की पेंटिंग बनाकर एग्जैक्ट रेप्लिका उस लास्ट उस लास्ट लीफ की बनाकर उसने वहाँ पर लगा दी थी ताकि जॉन्सी को एक होप मिले जीने की और उस और वो फिर से जीना स्टार्ट कर दे। लेकिन उसने ये सब इतनी कड़े तूफ़ान और बारिश में किया था, जिसकी वजह से वो पूरी तरीके से भीग गया और भीगने की वजह से उसे निमोनिया हो गया और निमोनिया से फुल लड़ नहीं पाया। वो काफ़ी बूढ़ा भी था, लेकिन उसे मरने का बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं था, क्योंकि उसने अपना जो मास्टरपीस था, उसका जो लाइफ गोल था कि मैं एक मास्टरपीस बनाऊँ मरने से पहले, वो बना ली थी। और जो वो मास्टरपीस थी वो थी द लास्ट लीफ. उस पेंटिंग का नाम भी रखा गया द लास्ट लीफ. और और इस तरीके से इस चैप्टर का एंड हो जाता है। तो इस चैप्टर में सिर्फ इतना ही। इस तरीके की और समरी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.